Assalamualaikum everyone, I hope you're all fine. So today we are going to discuss all about LLB degree program. LLB से मुतालिक तमाम तर इन्फॉर्मेशन जो है मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव रहे। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो कि मैं आप लोगों के लिए रिसर्च कर रही होती हूँ तो वो मुझे भी, मेरे लिए भी नई होती है, तो मुझे भी फ़ायदा होता है और मुझे भी सीखने का मौका मिलता है बिल्कुल आप लोगों के साथ ही। LLB के बारे में बात करें तो ये Pakistan की लीडिंग और बहुत ही डिमांडिंग डिग्री है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि इस डिग्री को करना पसंद करते हैं और अपने आप को इनरोल करते हैं कि हम लोगों ने ये करना है हर हाल में। क्योंकि देखिए हर चीज़ का एक कानून होता है, कानून उतना ही ज़रूरी होता है जितना कि आप लोगों को और बाकी सारी चीज़ें ज़रूरियात ज़िंदगी की होती है। लॉ जो होता है वो आप लोगों को आगे ज़िंदगी चलने में आसानी करता है, मतलब आप लोग आगे ज़िंदगी कैसे गुजारेंगे, बहुत सारी मुश्किलें हल करता है, बहुत सारे मसलों को सॉल्व करता है और आप लोगों को सल्यूशन देता है। तो आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रहे। इस तरह की वीडियोस आप लोगों ने पहले भी बहुत सारी देखी होंगी। LLB एक ऐसी डिग्री है जिसके बारे में बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन भी रखते हैं, तो मेरा काम है आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन अपनी शेयर करना जो कि मेरे पास है, ताकि जिनको नहीं पता उनको भी ये वीडियो उन उनके लिए भी ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव रहे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आइए जानते हैं सबसे पहले कि आखिर LLB है क्या, इसका एम क्या है, इसका मकसद क्या है और इसका पर्पस क्या है। आसान वर्ड्स में आप लोगों को कहूँ तो LLB की जो डिग्री है वो लॉ की डिग्री है, कानून की डिग्री है। हर चीज़ का लॉ होता है, जैसे कि मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया कि अब तो ज़मीन का लॉ, फैमिली का लॉ, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट का लॉ होता है, आ, समाजी और सकाफ़ती लॉ होता है। हर चीज़ का एक कानून होता है, जैसे हर चीज़ का एक वक्त होता है, उस तरह हर चीज़ के लिए हमारे मुल्क में भी एक कानून है जिसको हम स्टडी करते करते हैं और इसको जानना बहुत ही ज़रूरी होता है आगे अपनी ज़िंदगी आसान बनाने के लिए। तो इसके इस LLB की डिग्री के अंदर हम तमाम तर इन्फॉर्मेशन जानते हैं लॉ के बारे में और रिसर्च के साथ प्रॉपर तरीके से जो है स्टडी करके एक अच्छा कानूनदान बनते हैं। कानूनदान किसी भी फॉर्म में हो सकता है, बैरिस्टर हो, एडवोकेट हो, पुलिस वाला हो, मजिस्ट्रेट हो, प्रोसिक्यूटर हो, कोई भी हो, उसके थ्रू जो है आप लोग जो है जो अपना जो लॉ है आप लोग उसको ज़िंदगी गुजार सकते हैं और कानूनदान अच्छे बन सकते हैं। ये तो होगी एक ब्रीफ सी डिस्क्रिप्शन जो कि मैंने LLB के बारे में आप लोगों के साथ शेयर की। अब हम लोग जानते हैं कि कौन सी ऐसी Universities हैं Pakistan की जो इस डिग्री को करवाते हैं। Pakistan में बेतहाशा Universities हैं जो कि इस डिग्री को परफॉर्म करवाती है, क्योंकि ये डिग्री ऐसी है कि इसकी ज़रूरत ही बहुत है। हम हम लोगों को बहुत ही इसकी डिमांड भी होती है और ज़रूरत भी होती है। तो आप लोग लिस्ट देख तक देख सकते हैं कि Punjab भर में बहुत अच्छी अच्छी Universities हैं। गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, फैसलाबाद कैंपस, उसके बाद नस्ट है, Kinnaird College For Women's है, University of the Punjab है, उसके अलावा UMT है, प्राइवेट भी बहुत है, गवर्नमेंट सेक्टर्स की यूनिवर्सिटीज़ भी बहुत ज़्यादा हैं, बल्कि PU में तो स्कूल ऑफ लॉ बहुत ही फेमस है कि वहाँ से बहुत अच्छे अच्छे एडवोकेट निकलते हैं और पढ़ते हैं। तो ये आप लोग लिस्ट देख सकते हैं जो कि Punjab भर में है। सिंध में अब भी बहुत अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, KPK में भी बहुत अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं। KPK में देखें तो यूनिवर्सिटी ऑफ हरीपुर है, यूनिवर्सिटी ऑफ स्वात है, यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर है, सिंध में भी यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध है, यूनिवर्सिटी ऑफ कराची है, बहरिया यूनिवर्सिटी है जो कि बहुत फेमस है वहाँ पे और वहाँ पे भी करवाई जाती है। शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो यूनिवर्सिटी है। उसके अलावा बलूचिस्तान में भी यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान है और दो तीन और भी हैं जहाँ पे इस डिग्री को परफॉर्म करवाया जाता है। हर सूबे में जो है इस डिग्री की बहुत डिमांड है। तो अब हम लोग जानते हैं इसकी ड्यूरेशन के बारे में, क्योंकि ड्यूरेशन इसकी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है मुझे लगता है, क्योंकि पहले ऐसा होता था कि तीन साल का LLB होता था, अब पाँच साल का LLB होता है। तो इसमें बच्चों को बहुत कन्फ्यूजन होती है कि हम आखिर क्या करें, ये क्या चीज़ है, हमें तीन साल का करना है या पाँच साल का करना है। तो मैं आप लोगों को बताऊं कि बेसिकली जो लॉ की डिग्री होती है वो पाँच साल की ही होती है। अगर आप लोग इंटरमीडिएट करके आते हैं तो वो पाँच साल की डिग्री होती है जिसके टोटल दस सेमेस्टर्स होते हैं और ईच सेमेस्टर सिक्स मंथ्स का होता है, उसकी यही ड्यूरेशन होती है। तीन साल का जो होता है वो बेसिकली लॉ होता है जो कि आप लोग बीए करने के बाद, ग्रेजुएशन करने के बाद या एमए करने के बाद जो है वो करते हैं। तो उसके इक्विवेलेंट जो होता है उसके बाद जो आप लॉ के पेपर्स देते हैं तो उसकी ड्यूरेशन जो होती है वो तीन साल होती है। बीए के बाद भी होता है, एमए के बाद भी होता है। तो उस किसी का दिल कर जाता है कि मैं ड्यूल डिग्री करूं, तो उसके लिए जो होता है वो थ्री इयर्स का डिग्री प्रोग्राम होता है। अगर आप लोग इंटरमीडिएट के बाद लॉ की डिग्री को करना चाहते हैं तो वो वो बिल्कुल पाँच साल की डिग्री होती है। जैसे प्री मेडिकल की, MBBS की पाँच साल की होती है, इंजीनियरिंग की पाँच साल की होती है, इस तरह लॉ की भी पाँच साल की होती है। तीन साल में ऑब्वियसली आप लोगों के सेमेस्टर्स उसी अकॉर्डिंग होंगे जिस तरह से आप लोगों के ईयर्स होंगे। तो ये आप लोगों को मैं बता दूं कि ये इसका ड्यूरेशन है और ये इसका ये इसका प्रॉपर सेटअप है कि इस हिसाब से जो है आप लोग जो है अपने एडमिशन जो है ले सकते हैं और ये ड्यूरेशन होती है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे आए तो ऑब्वियसली अगर आप इंटरमीडिएट करके आते हैं तो आप लोगों ने एफए किया हो, आईकॉम किया हो, आईसीएस किया हो, इवन एफएससी भी की होती है स्टूडेंट्स ने, वो भी एलिजिबल होते हैं। आ, मगर यही है कि आपके मार्क्स जो हैं मेरिट के अकॉर्डिंग होने चाहिए। आप लोगों को मैं बता दूँगी वो नीचे कि उसकी क्या क्या क्राइटेरिया है, तो इसमें आप लोग कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को मैंने ऊपर बताया है ड्यूरेशन में कि आप लोग बीए के बाद, एमए के बाद भी जो है।
इस डिग्री को कर सकते हैं। लॉ के एग्ज़ाम्स आप कभी भी दे सकते हैं, ठीक है। एक एज लिमिट होती है कि आप लोगों को इस एज, सर्टन एज के बाद आप लोग अगर thirty five, I think thirty two या थर्टी फाइव के दरमियान कोई एज होती है जिसके बाद आप लोग नहीं दे सकते। ये मुझे कंफर्म नहीं है, मगर एक एज लिमिट होती है, मगर आप लोगों के पेपर्स जो हैं वो दे सकते हैं, घर बैठ के तैयारी करके भी दे सकते हैं। तो ये तो हो गया एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब हम फ़ीस स्ट्रक्चर पे आते हैं। इसके फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है, आप अगर हम गवर्नमेंट सेक्टर की होगी तो आप लोगों को अप्रॉक्सीमेटली पर सेमेस्टर पच्चीस से पैंतीस हज़ार पड़ेगी, और अगर आप लोग प्राइवेट यूनिवर्सिटी से करते हैं तो आप लोगों को वो seventy five to ninety five thousand तक पड़ेगी, ठीक है। तो ये हो गई फ़ीस की बात। अब हम लोग जानते हैं कि इसका मेरिट क्या है। मेरिट बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों यूनिवर्सिटीज़ में, पब्लिक गवर्नमेंट और प्राइवेट यूनिवर्सिटी में, दोनों में ही इसका मेरिट जो होता है वो फिफ्टी परसेंट रिक्वायर्ड होता है। मगर रुकें एक मिनट में आपको बताऊं कि इसका एक टेस्ट होता है विच इज़ एल ए टी का test, law admission test. L A T test होता है, ला, लैट कहते हैं कुछ लोग, कुछ लोग उसको एल ए टी कहते हैं, मैं इसको एल ए टी ही कहूँगी। इसका जिस तरह हम एम डी कैट का टेस्ट होता है, ई कैट का टेस्ट होता है, उसी तरह एल ए टी का टेस्ट होता है, जिसमें आप लोगों को फिफ्टी परसेंट मार्क्स रिक्वायर्ड होते हैं, उससे कम हो तो फिर आप लोगों को एडमिशन नहीं मिलता, ठीक है। तो ये आप लोगों को फिर टोटल एग्रीगेट बनाना होता है, इंटरमीडिएट के मार्क्स काउंट करके और अपने एंट्री टेस्ट के मार्क्स काउंट करके, और उस, उसके हिसाब से अगर आप फिफ्टी परसेंट अबव हैं तो फिर ही आप लोग एलिजिबल हैं मेरिट के अकॉर्डिंग LLB में एडमिशन लेने के। आगे अगर हम लोग बढ़ें तो हम लोग जानेंगे कि इसके मेजर सब्जेक्ट्स क्या है। ऑब्वियसली बहुत ज़रूरी है जानना, और तमाम तर इसके सब्जेक्ट्स जो हैं वो लॉ के अकॉर्डिंग ही होते हैं। जैसे हम लोग प्रॉपर्टी एंड लैंड का लॉ पढ़ते हैं, इसमें फैमिली लॉ पढ़ते हैं, क्रिमिनोलॉजी पढ़ते हैं, क्रिमिनल लॉ पढ़ते हैं, लेबर लॉ पढ़ते हैं, और इस फंक्शनल इंग्लिश का सब्जेक्ट पढ़ते हैं, और इस तरह के तमाम तर सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं जिसके अंदर हम लॉ के बारे में स्टडी कर सकें। ह्यूमन राइट्स का एक सब्जेक्ट होता है, वो भी पढ़ते हैं। एच आर का सब्जेक्ट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, रिसर्च मेथोडोलॉजी भी पढ़ते हैं। तो ये तमाम तर चीज़ें जो है हम इसके अंदर स्टडी करते हैं। अब हम लोग जानते हैं कि हमारा स्कोप क्या होगा। Very important part of every video कि जॉब करियर क्या है। अगर हम लोग इतना टाइम इन्वेस्ट करें इस डिग्री में तो स्पेशली हम लोग पाँच साल लगा रहे होते हैं जिसमें हम लोग प्रैक्टिस भी करते हैं, तो हम लोगों का क्या इसका स्कोप है। तो स्कोप आप लोगों को पता ही होगा कि इसके अंदर हम लोग ऑलरेडी लॉ के अकॉर्डिंग ही चल सकते हैं। हम लोग F I A department join कर सकते हैं, हम लोग पुलिस डिपार्टमेंट ज्वाइन कर सकते हैं, हम लोग आ, वो बन सकते हैं जुडिशल लॉ बन सक लॉयर बन सकते हैं, हम लोग लॉयर सिंपल भी बन सकते हैं, प्रॉपर्टी का एक हैंडलर लॉ लॉ वो होता है उसको बन सकते हैं, हम लोग पर्सनल अपने फैमिली लॉ के लॉयर बन सकते हैं, प्रोसिक्यूटर बन सकते हैं, एडवोकेट बन सकते हैं, बैरिस्टर्स बन सकते हैं। इन फ्यूचर जाके हम लोग रिसर्चर डिपार्टमेंट में भी काम कर सकते हैं। इसके अलावा हर डिपार्टमेंट में, हर कंपनी में भी, इवन हर फर्म में भी एक लॉ पढ़ने वाले कानूनदान की बहुत ज़रूरत होती है ताकि उनकी कंपनी जो है अकॉर्डिंग टू लॉ चलती रहे एक सिमेट्री में। हम लोग किसी भी डिपार्टमेंट को, गवर्नमेंट के स्पेशली गवर्नमेंट में तो बहुत ही ज़रूरत होती है LLB के स्टूडेंट्स की। तो आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जॉब्स आप लोगों को अच्छी मिल जाएंगी, करियर आप लोगों का अच्छा हो जाएगा। सिर्फ डिपेंड करता है कि आप लोगों की स्किल्स और प्रैक्टिस कितनी है। आप लोगों को मैं बता दूं कि लॉ LLB वालों की प्रैक्टिस होती है पाँच साल की ड्यूरेशन में। जो लास्ट ईयर होता है वो आप लोगों को बाकायदा कोर्ट्स में भेजा जाता है, उसकी जर्नल प्रैक्टिसिंग करवाई जाती है। तो आप लोगों को स्किलफुल होना बहुत ज़रूरी है इस डिग्री को परस्यू करने के लिए। तो ये तो हो गई जी एक ब्रीफ सी डिस्क्रिप्शन जो कि मैंने LLB के हवाले से आप लोगों के साथ शेयर की। अगर आप लोग चाहते हैं कि इसकी कंप्लीट गाइड मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मेंशन कर दूँगी, आप लोग उसको क्लिक करके जो है वो देख सकते हैं इसकी कंप्लीट गाइड भी। मुझे दें इजाज़त, मैं दोबारा आऊँगी। अल्लाह हाफ़िज़।